तो आज के इस वीडियो के अंदर हम सीखने वाले हैं Adobe Photoshop के अंदर LAYER PANEL को। LAYER PANEL के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक क्रिएट न्यू कर लेते हैं फ़ोटो, ठीक है। ओके, यहाँ से जैसे मान लो आ, मैंने पिक्सल्स जो आपकी मर्जी है जैसा भी आप लेना चाहो, कस्टम, जैसे यहाँ से आप फ़ोटो कोई भी सेलेक्ट कर सकते हो। तो मैं इंटू सेवन इंटू फाइव की एक फ़ोटो ले रहा हूँ, seven into five and three three hundred resolution की। तो ठीक है, एक बार बस हम ये हमें दोस्तों आपने ये LAYER PANEL को यूज़ तो किया होगा, पर ये LAYER PANEL क्या है, क्यों है? क्योंकि सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों ये Adobe Photoshop के अंदर। यदि ये आ गया तो आपको photoshop ही आ गया। तो सबसे पहले बात करते हैं ये LAYER PANEL की। यदि आपके में ये LAYER PANEL नहीं आ रहा है, हट गया है, तो ये LAYER PANEL मैं वापस से लाऊं कैसे? तो उसके लिए क्या करना है दोस्तों, विंडोज़ में जाना है। यहाँ से आपको लेयर्स दिख रही है, एफ सेवन दबा के भी ला सकते हो या लेयर्स पे क्लिक करोगे तो ये आ गया। और इसके बाद इसको ड्रैग कर दो, ठीक है। यहाँ पे ड्रैग किया तो ये देखिए ये यहाँ पे चला गया। तो इसको क्या करना है, इसको यहाँ से ऐसे भी रख सकते हो, आपकी मर्जी है जैसे, ठीक है, जैसे जैसे जहाँ पे ड्रैग करना चाहो वैसे कर सकते हो। चलो अब दोस्तों क्या हुआ कि मेरा तो ये LAYER PANEL क्या सब कुछ ही हट गया। तो उसके लिए जैसे मान लो आ, ये सॉरी दिस ये हट गया मान लो, और ये हट गया, ठीक है, दिस ये भी हट गया, ओके, और ये भी हट गया, ठीक है। अब मेरे को लाना है तो क्या करना है, विंडो में जाना है, यहाँ से वर्क स्पेस पे जाना है और रीसेट एसेंशियल पे क्लिक कर देना है। जैसे ही रीसेट पे क्लिक करते हो तो आपके यहाँ पे लेयर वगैरह सारी चीज़ें आ गई है, ठीक है। ओके, इसको हम यहाँ से ऐसे ड्रैग करके बड़ा भी कर सकते हो, ठीक है, ठीक है। जैसे कोई लाइब्रेरीज पे क्लिक कर दिया मैंने और इसको थोड़ा सा बड़ा कर सकते हैं जैसे चाहो, तो ये लेयर आ गई, ठीक है। अब इसके बाद मेरे को कोई लेयर लेके आनी है, लेयर में फोटो लेके आनी है, जैसे यहाँ पे बैकग्राउंड है, ठीक है। तो दोस्तों जैसे मैंने बताया था कि आप लेयर में कैसे चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो जैसे मान लो इस ये बैकग्राउंड है, इसको मेरे को लेयर में चेंज करना है तो कैसे चेंज कर सकते हो? मैंने तीन दो तीन तरीके पहले ही बताए थे। पहला तरीका क्या था, इस पर डबल क्लिक कर दो, डबल क्लिक करोगे और ओके करे, करोगे तो ये देखो लेयर में चेंज हो गई है। पहला तरीका ये था। दूसरा, इसके ऊपर लॉक के ऊपर क्लिक कर सकते हो तो जो फिर से लेयर बन गई। तीसरा, आप इस लॉक को उठा के यहाँ पे डिलीट पे डाल सकते हो, फिर ये लेयर बन गई। चौथा, आप यहाँ से, ठीक है, इसको ड्रैग करके, सॉरी ओके, ठीक है, इसको मूव टूल कर लेते हैं, इसको ड्रैग करोगे तो ये देखिए कन्वर्ट टू नॉर्मल लेयर यहाँ से कर सकते हो। इसके बाद पर वो जब इसको ड्रैग करके करते हो तो वो लेयर आपकी हिल जाती है, तो वो भी गलत तरीका है, वो सही नहीं है। यहाँ से एक लेयर में जाके आप यहाँ से न्यू लेयर करके भी कर सकते हो, ठीक है, जो भी है मर्जी, आप जैसे भी करना चाहो, सॉरी यहाँ से, ठीक है, यहाँ से रीनेम भी कर सकते हो उसको, ठीक है। तो यहाँ पे ये देखोगे, ठीक है, और जो भी है, ठीक है, नई लेयर लेनी है आपको, ठीक है। अब मान लो मेरे को एक फ़ोटो लेके आनी है, तो यहाँ से क्या करना, लेयर में फ़ोटो लेके आनी है इस बैकग्राउंड के ऊपर। जैसे मान लो मैं नॉर्मली सेलेक्ट करता हूँ तो नहीं आएगी, इसी के ऊपर लेके आनी है। तो क्या करना है, पहले इस एम्बेडेड पे क्लिक करना है, है ना, और इसके बाद आपको फ़ोटो सेलेक्ट करनी है। जैसे मान लो आ, ये है बैकग्राउंड ले लिया मैंने, ये देखिए यहाँ से आपकी फ़ोटो आ गई है, लेयर में बन के आ गई है। पर ये जो फ़ोटो है वो आपकी आ, सही नहीं है, तो इसको क्या करना है, इस पर इसको राइट क्लिक करके रीस्टेराइज लेयर कर दोगे, जिससे नॉर्मल लेयर में कन्वर्ट हो जाएगी, ठीक है। ये देखिए, ठीक है, अब आप इसे यूज कर सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं, मैं फ़ोटो खोल लेता हूँ एक दो, जैसे एक ये खोल लेते हैं, ठीक है, ठीक है। अब दोस्तों आपको पता होगा कि फ़ोटो को एक लेयर से दूसरी लेयर पर ले जाते हैं तो कैसे ले जाते हैं, तो मूव टूल की सहायता से ले जा सकते हो। पहला तो जैसे मैंने इसको यहाँ से, सॉरी पहले अब देखिए, अब ये क्या है, यहाँ से ये देखिए, अब मैं इस फ़ोटो को और इस फ़ोटो पे लेके जाता हूँ, यहाँ से ये देखिए क्लिक किया, यहाँ से मैंने कंट्रोल जीरो कर दिया, सॉरी फिर कंट्रोल टी कर दिया, और इसको मैं छोटा करके छोटा कर देते हैं। या तो आप ये ऐसे छोटा कर सकते हो या आप विड्थ और हाइट छोटी कर सकते हो। जैसे मान लो, जैसे यहाँ से दस कर दिया मैंने, ठीक है, ओके। हम्म, तो क्या है, पहले इसको क्या करते हैं, इस बैकग्राउंड को मैं डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। जैसे ही बैकग्राउंड को डिलीट करते हैं तो मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, ठीक है। आ, जैसे मान लो आ, यहाँ से ये थी मेरी फ़ोटो, ठीक है, ओके। इसको मैंने इतना ड्रैग कर सकते हैं, पूरा भी करना चाहो कर सकते हैं, या पहले इसको मैं क्या करता हूँ छोटी कर देता हूँ, तो दिस, ओके ओके, ठीक है। यहाँ से ये लेयर थी, ओके, एक ये लेयर थी, तो इसको क्या कर सकते हैं, या तो मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, तो यहाँ से डिलीट कर दिया मैंने इसको, ठीक है। और यहाँ से वापस से इसी पे चलते हैं, इसको उठा के इस पे ले आते हैं और ये बड़ी हो गई है तो ठीक है। इसको क्या करते हैं, कंट्रोल टी कर लेते हैं और इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, ठीक। ठीक, इसको कंट्रोल टी किया मैंने, थोड़ी सी और छोटी कर ली मैंने, ठीक है, ये लो, ठीक है। जैसे ही एंटर दबाया ये हो गया। अब यहाँ पे आप देख रहे होंगे दोस्तों कि आपकी लेयर छोटी जगह में आ रही होगी और मेरी पूरी में आ रही है। दिखाऊं तो आपकी यदि छोटी जगह में आ रही है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करना है, ठीक है। राइट क्लिक करने के बाद आपको दोस्तों यहाँ से एक ऑप्शन आता है, मैं बताता हूँ आपको, पैनल ऑप्शन है ना। पैनल ऑप्शन में आपके यहाँ पे एंटायर डॉक्यूमेंट क्लिक होके रखा होगा। देखो मैं दिखाता हूँ, आपके ऐसे करके लेयर आ रही होगी, छोटी लेयर छोटी लेयर। आप चाहते हो कि ये पूरी जगह पे आ जाए तो आपको क्या करना है, वापस से पैनल ऑप्शन में जाना है, यहाँ से लेयर डॉक्यूमेंट पे, लेयर बाउंड पे क्लिक करना है, यहाँ से इस पे क्लिक करके ओके कर देना है। तो यहाँ पे ये देख सकते हो पूरी में आ गई आपकी, ठीक है। अब इन ऑप्शन को समझ लेते हैं, ये LAYER PANEL के ऑप्शन को समझ लेते हैं। ये ये हम नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे, पहले ये समझ लेते हैं। सबसे पहले आता है ये, इस ऑप्शन का क्या यूज है। तो दोस्तों ये डिलीट ऑप्शन होता है कि जैसे मान लो मेरे को किसी लेयर को डिलीट करना है तो मैं क्या करूँगा, इसको उठाऊंगा और यहाँ से ड्रैग करके इस पर रख दूंगा, तो डिलीट या कंट्रोल जेड, ठीक है, ये मेरी डिलीट करने का। दूसरा आता है मेरा ये, ये आता है न्यू लेयर करने का। जैसे देखिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे ये देखिए, ये देखिए ये ब्लैंक ट्रांसपेरेंट लेयर कर देता है, मेरे लिए बना देता है। यदि मैं इस ट्रांसपेरेंट लेयर पे क्लिक करता हूँ तो कोई फ़ायदा नहीं है। अब मैं इसको डिलीट करना है तो डिलीट से भी डिलीट कर सकते हो आप, है ना, है ना, डिलीट दबा के भी डिलीट कर सकते हो इसको। तीसरा आता है मेरा ऑप्शन ग्रुपिंग का। तो ये ग्रुपिंग क्या है, देखिए मैं दिखाता हूँ आपको, थोड़ा सा हमारा ये बड़ा हो जाए तो मैं आपको, ठीक है, यहाँ से मान लो मेरे पास लेयर है, ठीक है, दो और खोल लेते हैं, चलो आ, फोटो खोल लेते हैं दो तीन और, ये लीजिए, और मैंने दो तीन फोटो खोल लेनी है इस पर, ठीक है, ये एक दो, ठीक है, जैसे ही मैंने ये फ़ोटो खोल ली, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इस फ़ोटो को आपको बताया था मैंने, किसी फ़ोटो को एक जगह से दूसरी जगह ले जाना तो आप कंट्रोल सी करके भी ले जा सकते हो, जैसे कंट्रोल ए, कंट्रोल सी, और जैसे मान लो जिस पे लेके जाना था आपको इस पे लेके जाना तो कंट्रोल वी कर देंगे यहाँ पे। तो इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, इस लेयर को छोटा कर लेंगे। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा यहाँ से कंट्रोल टी करके, है ना, कंट्रोल टी करके इसको थोड़ी सी विड्थ को यहाँ से क्या करते हैं, वैसे भी कर सकते हो आप वहाँ से भी। तो आ, मैं इसको थोड़ा सा विड्थ इसकी क्या करते हैं, तीस कर लेते हैं, ठीक है, ओके। और थोड़ी सी हाइट भी कर लेते हैं बीस, सॉरी, ठीक है, ओके। और थोड़ा सा इसको ऐसे करके छोटी कर लेते हैं, ठीक है। ये तीन लेयर हो गई, ठीक है, और इसको एंटर दबा देते हैं, ठीक है। यहाँ से आप देख सकते हो ये आपकी लेयर इस यहाँ पे आ गई, ठीक है। तीन फोटो गई तो तीन फोटो हो गई ना। अब मैं ग्रुप की बात कर रहे थे, ठीक है। तो क्या करते हैं, यहाँ पे ये ग्रुप दिख रहा होगा, तो आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करोगे, जैसे ही क्लिक करोगे तो ये ग्रुप बन जाएगा एक, ये देखिए ग्रुप। अब इस पर डबल क्लिक करके इसको आप चेंज भी कर सकते हो, जैसे मोबाइल करके मैंने एक ग्रुप बना दिया। आपसे एक से ज़्यादा वो चीज़ों पे काम कर रहे हो तो ये काम आता है, ग्रुप हो गया, ठीक है। सॉरी, डबल क्लिक किया हमने और ये मोबाइल, ठीक है, तो ये ग्रुप हो गया। अब इस ग्रुप के अंदर मान लो मेरे को, अब ये देखो ग्रुप को मैं एक्सटेंड करता हूँ या मिनिमाइज करता हूँ, तो यहाँ पे खाली है अभी, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इस लेयर को उठा के, या तो आपको देखो जैसे कंट्रोल, जैसे मान लो मेरे को इस ग्रुप को डिलीट करना था, तो मैं यहाँ से क्या करता, मोबाइल पे क्लिक करता और डिलीट ग्रुप करता है, तो ये देखिए डिलीट हो गया। अब मेरे को क्या करना है, मैंने इस फोटो पे क्लिक करना है और इस ग्रुप पे क्लिक करता हूँ, तो इस ग्रुप के अंदर ये फोटो आ गई है, ठीक है। अब मेरे को क्या करना है, जैसे मान लो इस फोटो को ड्रैग कर दिया मैंने, इस ग्रुप के अंदर चली गई, और इस ग्रुप को भी, इस फोटो को भी ड्रैग कर दिया इसमें, तो ये दोनों इसी ग्रुप के अंदर चली गई, ठीक है। अब देखिए जैसे मैं इस ग्रुप को एक्सटेंड से हटा देता हूँ तो ये अनग्रुप हो जाती है और ये ग्रुप, ठीक है, ये मतलब फोटो इस ग्रुप के अंदर चली गई है, ठीक है। अब दोस्तों आ, क्या है कि आ, जैसे मान लो आ, ये ग्रुप मेरे को डिलीट करना है, तो क्या करूँगा मैं, इसे डिलीट ग्रुप पे करूँगा क्लिक। अब ये देखिए मेरे से पूछेगा क्या delete the group, group one and its content और डिलीट ओनली द ग्रुप. तो देखिए आप ग्रुप एंड कंटेंट डिलीट करते हो तो ये कंटेंट भी डिलीट हो जाएंगे यहाँ से, और ग्रुप ओनली करते हो तो ग्रुप डिलीट होगा, ये कंटेंट नहीं होंगे, जैसे ग्रुप, ओके, ठीक है। अब इसका शॉर्टकट तरीका है कि मैं एक साथ एक एक मेरे को मूव करके ना डालनी पड़े ग्रुप में। तो क्या करते हैं, यहाँ से इस पर क्लिक करना है और यहाँ से इस पे से शिफ्ट दबा के क्लिक करना है। तो ये तीनों सेलेक्ट हो गई है और यहाँ से ग्रुप पे क्लिक कर देना है। तो ये देखिए ग्रुप बन गया। अब वापस से इस ग्रुप को डिलीट कर देते हैं। मान लो मैं एक और तरीका बताता हूँ। ये देखिए तीनों फोटो इस ग्रुप के अंदर आ गई है। अब मान लो इस ग्रुप को मैं डिलीट कर लेता हूँ, ठीक है, ठीक है, डिलीट ग्रुप, एक सेकेंड माय डियर, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, एक बार कंट्रोल जेड कर देता हूँ क्योंकि मैंने सारी की सारी फ़ोटो ले ली थी ग्रुप के अंदर, तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब क्या करना है, कंट्रोल जेड कर दिया मैंने। अब मान लो इसका शॉर्टकट तरीका है, तो इसको क्या करना है, जैसे मान लो मैंने इन दोनों फोटो को सेलेक्ट कर लिया और कंट्रोल जी दबाता हूँ, कंट्रोल जी, ठीक है, तो ये क्या होता है कि इसका ग्रुप बन जाता है। कंट्रोल जी से भी आप ग्रुप बना सकते हो और कंट्रोल जेड करके मैंने इसको सही कर दिया या डिलीट करके आप इसको सही कर सकते हो। अब बात करते हैं कॉन्ट्रास्ट की। कॉन्ट्रास्ट मतलब क्या होता है दोस्तों, जैसे आ, ये है, मान लो इस फोटो को मैं बड़ी कर देता हूँ, ठीक है, तो कंट्रोल टी और इसको थोड़ा सा ओके ओके ओके, ठीक है, और इसको एंटर दबा के मैं सही कर दिया, ठीक है। अब मैं जैसे ही इसे कॉन्ट्रास्ट पे क्लिक करता हूँ तो ये क्या करता है आपका, ये देखिए, जैसे मैं कॉन्ट्रास्ट पे क्लिक करूँगा, ब्राइट एंड कॉन्ट्रास्ट, तो यहाँ से ये देखिए कलर वगैरह, ये देखिए सारी फ़ोटोज़ को ब्राइट वगैरह चेंज करने के लिए होता है ये। जैसे भी है, ये देखिए सभी फ़ोटो पे इफेक्ट डाल रहा है ये सभी पे। तो ये चीज़ें है ना ब्राइट कॉन्ट्रास्ट का, ये वीडियो इसके लिए मैं अलग से बनाऊंगा है ना, तो उसमें देखेंगे, ठीक है। तो इसको हम थोड़ा सा मिनिमाइज कर देते हैं और यहाँ पे ये देख सकते हो, ये देखिए कॉन्ट्रास्ट, तो यहाँ से आप क्या कर सकते हो, मैं इस कॉन्ट्रास्ट को डिलीट कर देता हूँ, यदि ये ये लीजिए, तो ठीक है, फोटो मेरी नॉर्मल हो गई, ठीक है, इसको भी डिलीट कर देते हैं, ठीक है, ओके, तो फोटो मेरी वापस से नॉर्मल हो गई। अब इसके बाद आता है mask, layer mask. Layer mask क्या होता है, जैसे मान लो दोस्तों मैं चाहता हूँ, यहाँ से मैंने आ, एक एलिप्टिकल मार्की टूल सेलेक्ट किया और मैंने इसको आ, बस मैं इतनी ही फ़ोटो रखना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, इस पर करने के बाद मैं मास्क कर दूंगा इसको। तो ये मास्क करने के बाद आप देख सकते हो ये फ़ोटो उतनी रहेगी। जैसे मान लो दूसरी फ़ोटो को देखते हैं, इस पर क्लिक किया और मैंने इसको पोर्ट्रेट में रेक्टेंगुलर में इसको ले लिया और ये लो, ओके ओके, मैंने इतना सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। मैंने यहाँ पे फिक्स साइज कर रखा है तो मैं इसको नॉर्मल कर लेता हूँ थोड़ा सा और दोबारा कर लेते हैं सेलेक्ट, ठीक है। जैसे मान लो, और इसके बाद ओके, तो ये देख सकते हो आप कि मतलब इतनी ही फ़ोटो ये रह गई है, ठीक है, जितनी मैं चाहता हूँ, ठीक है।
तो मास्क का मतलब ये होता है। इसके बाद जैसे मान लो मैं मास्क को क्या करता हूँ, एक बार डिलीट कर देते हैं। मास्क का भी हम आ, पूरा वीडियो अलग से देखेंगे इस चीज़ के लिए कि क्या कैसे है, क्योंकि ये ज़्यादा मैंने यहीं पे पढ़ाना शुरू किया तो ये पूरा सॉरी पूरा टाइम इसी पे लग जाएगा। तो मेरे को क्या करना है, इनको डिलीट करना है। तो मैं क्या करूँगा, राइट क्लिक कर लेते हैं, है ना, और डिलीट लेयर करोगे तो ये देखिए जैसे ही मैं डिलीट लेयर करता हूँ तो ये देखिए यस, तो जैसे ही लेयर को डिलीट किया वो डिलीट ही लेयर ही पूरी डिलीट हो गई। तो क्या करना है आपको, यहाँ पे लेयर मास्क और डिलीट डिलीट, है ना, और इसको भी यहाँ से भी आ, आप कर सकते हो। यदि आपकी आ, क्या है कि यहाँ पे आपको ऑप्शन शायद डिसेबल मिल जाए दोस्तों, एक सेकेंड माय डियर्स, ठीक है, यहाँ से नहीं करेंगे हम, या लेयर पे जाएंगे, यहाँ से लेयर मास्क और डिलीट, ठीक है, तो यहाँ से लेयर मास्क डिलीट हो गया है। अब इसके बाद लेयर मास्क के बाद आता है आपका लेयर स्टाइल। लेयर स्टाइल के ऊपर भी हम एक अलग से वीडियो बनाएंगे, पर मैं बता देता हूँ लेयर स्टाइल मतलब जैसे यहाँ पे आप शैडो वगैरह डाल सकते हैं, ग्लो डाल सकते हो, ओवरले वगैरह वगैरह, जो काफ़ी चीज़ें हैं। तो जैसे मान लो मैं ड्रॉप शैडो बताता हूँ, जैसे मान लो ये फ़ोटो है, ठीक है, इसके पीछे मैं आपको शेडो डालना चाहता हूँ, तो क्या करेंगे, यहाँ से क्लिक करेंगे, ड्रॉप शेडो पे क्लिक कर लिया मान लो मैंने, दिखाता हूँ मैं आपको, ठीक है। यहाँ से अब देखिए जैसे मैं यहाँ से ये बढ़ाऊंगा तो पीछे पीछे शेडो आ जाएगी इसकी। देखिए जैसे स्प्रेड बढ़ाता हूँ थोड़ा सा, ठीक है, ये देखिए पीछे थोड़ा सा इसका डिस्टेंस बढ़ा दिया मैंने, ये देखिए ओके, ये थोड़ा सा बढ़ा दिया। साइज मैंने पीछे ये देखिए जितनी आपको साइज़ लेनी है मैंने साइज़ बढ़ा दी, एंगल थोड़ा सा एंगल कर दिया इसका सही मैंने, ठीक है, ये देखिए थोड़ा सा एंगल है ना, और ओपेसिटी इसकी मैंने बढ़ा दी जैसे भी है। हाँ, तो ये देखिए इसके पीछे फ़ोटो के पीछे आ, आ, आ गया। और ब्लेंड मोड जो भी आप करना चाहो, जैसे भी आपको मैच करना है आप कर सकते हो, लाइटन कलर या जो भी है आपकी मर्जी है, डार्कन, मल्टीपल, तो और ओके कर देते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए सक, देख सकते हो कि यहाँ पे इसके फ़ोटो के साइड में ये इफेक्ट्स आ गए हैं, ठीक है, तो ये इफेक्ट्स हैं, ठीक है। तो जैसे मान लो एक बार ये इफेक्ट्स को आप डिलीट कर सकते हो, आपकी मर्जी है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, एक बार इस चीज़ को जेड कर लेते हैं, कंट्रोल जेड कर लिया मैंने, ठीक है, ये हो गया। इसके बाद आप आते हैं लिंक। लिंक की क्या काम कैसे करता है, जैसे मान लो एक फ़ोटो ये है और एक फ़ोटो ये है, मैंने क्या किया है शिफ्ट के साथ इन दोनों फ़ोटो को सेलेक्ट कर लिया और इस पे लिंक पे क्लिक कर दिया। जैसे ही लिंक पे क्लिक करता हूँ तो ये दोनों फ़ोटो लिंक हो गई है, है ना। अब देखिए जैसे मान लो मैं इस फोटो को ऊपर ड्रैग करूंगा तो दूसरे वाली भी फोटो ड्रैग करते हैं। ये काम ये इसलिए काम आता है दोस्तों कि जैसे मान लो मैं चाहता हूं कि इनकी जो जो इनकी साइज़ है वो जगह से एक साथ ही काम में आए कि ये हिले तो मतलब एक साथ, जैसे मान लो मेरे को इस फोटो को यहाँ लगाना था और इस फोटो को, तो मैं इस फोटो को इधर करता हूँ तो ये फोटो भी इधर उतनी ही आनी चाहिए, तो उसके लिए हम लिंक यूज कर सकते हैं। सो ये था हमारा वीडियो, और वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें।